अस्सलाम वालेकुम, आप सब कैसे हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत अच्छी रेमेडी शेयर कर रही हूँ और वो है detox water की। तो यहाँ पे मैं फ्रूट्स कट कर रही हूँ, साथ में मैंने क्यूकम्बर भी कट किया है और इससे मैं बनाऊँगी एक बहुत ही सुपर detox water. इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा होता है। इसका नाम detox water इसलिए कि ये हमारी बॉडी से सारे टॉक्सिन्स को निकाल देता है। इसे पीने से हमारी बॉडी डिटॉक्सीफाई हो जाती है। इसको पीने से वेट लूज़ हो जाता है, स्किन बहुत अच्छी हो जाती है, जिनको एक्ने की प्रॉब्लम होती है वो भी ख़त्म हो जाती है। और ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। इसे पीने से कॉन्स्टिपेशन भी दूर हो जाता है और अगर हम दिन में दो दफ़ा भी पी लें ना, दो ग्लास भी, तो ये हमारा वेट लूज़ करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होता है। यहाँ पर मैंने क्यूकम्बर, apple और स्वीट लाइम और इसके अलावा मैंने थोड़ा सा जिंजर ऐड किया था इसमें कट करके। तो आपके पास घर में अगर कोई और भी फ्रूट्स हो, लेमन हो, इसके अलावा मिंट लीव्स होते हैं, ये अगर सुबह में हम एक जग बना लेते हैं ना तो ये काफ़ी होता है पूरे दिन के लिए। और इसको बनाने के बाद हमें एक घंटे के लिए इसको रख देना चाहिए और इसके बाद ये जैसे ही चिल हो जाए तो एक घंटे के बाद इसका फ्लेवर भी जो सारे फ्रूट्स हमने डाले होते हैं ना तो वो पानी के साथ मिक्स हो जाता है। आप इसको टेन डेज़ भी रेगुलर यूज़ करेंगे ना तो ऑटोमेटिक इसका रिज़ल्ट आपके सामने आ जाएगा। और यहाँ पर देखें मैं एक रेसिपी बना रही हूँ और यहाँ पर मैं ग्रेवी बना रही हूँ। ये मैं थोड़ी सी ग्रेवी बना रही हूँ क्योंकि मेरे पास एक छोटा सा पैकेट पड़ा हुआ है काफ़ी दिनों से ट्यूना फ़िश का। उसमें फ़िश का फ्लेश है और कुक किया हुआ है बट वो विदाउट स्पाइसेस के हैं। तो आप लोगों को तो पता है कि हम तो देसी खाने खाते हैं तो हमें मज़ेदार चटपटे खाने अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पर बस समझे मैं देसी तड़का लगा रही हूँ।
और अब मैं बना रही हूँ थाई स्पैगेटी, तो आप लोग रेसिपी देखते जाएं। मेरे किचन में स्पैगेटी, मैक्रोनी इस तरह की डिशेस बहुत ज़्यादा बनती हैं, तो आप लोगों को ऐसा लगेगा कि मैं बार बार इसी तरह की चीज़ों की recipes शेयर करती हूँ, लेकिन मेरे बच्चों को ऐसी ही चीज़ें ज़्यादा अच्छी लगती हैं, तो मैं फिर वही चीज़ें ज़्यादा कुक करती हूँ जो बच्चे शौक़ से खाते हैं। और यहाँ पर सबसे पहले मैंने ऑयल लिया था, इसमें मैंने चिकन के छोटे छोटे पीसेस करके रखे थे, वो ऐड कर दिया। इसके बाद जिंजर गार्लिक का पेस्ट, अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद इसमें मैं कटर मिर्च ऐड कर रही हूँ, चिली फ्लेक्स। और इस स्टेज पे अगर आपको इसमें वेजिटेबल्स ऐड करनी है तो वो इस स्टेज पे भी ऐड कर सकते हैं। और ये मैंने यहाँ पर टोमेटो की प्यूरी ऐड कर दी, लेकिन आज मैं थोड़ी डिफरेंट रेसिपी बना रही हूँ, तो इसलिए मैंने अभी इस टाइम पर इसमें वेजिटेबल्स ऐड नहीं की हैं। और मैंने ज़्यादा वेजीज़ ली भी नहीं है, बहुत ही थोड़ी सी वेजीज़ ली हैं। और ये मैंने मिक्स हर्ब्स इसमें ऐड कर दिया। और इसके बाद ये है चिकन पाउडर, हल्दी, थोड़ा सा मैं रेड चिली पाउडर भी इसमें ऐड कर दूँगी। और इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये ऑयस्टर सॉस है, तो इसका वन टीस्पून इसमें ऐड कर दिया। ये ऑयस्टर सॉस का फ्लेवर थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग होता है, तो इसको बहुत ज़्यादा ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती है, बस थोड़ा सा भी ऐड करते हैं ना तो इसका फ्लेवर अच्छे से आ जाता है। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, तो आप लोग भी इसे ट्राई कीजिएगा। ये कैबेज है, इसे मैंने पहले से कट करके रखा था। एक्चुअली मैंने कोई और डिश के लिए सारी प्रिपरेशन करके रखी थी, लेकिन फिर मुझे बच्चों ने स्पैगेटी खाने की रिक्वेस्ट की तो फिर मैंने वो कैंसिल कर दिया। और इस तरह से मैंने उसके लिए जो चीज़ें कटिंग करके रखी थी ना, तो वो मैंने इसमें ऐड कर दी। तो वेजिस डालने के बाद इसको बस थोड़ी देर के लिए हमें कुक करना है कि ये थोड़ा सा नरम हो जाए और कुक किया हुआ लगे। इसके बाद इसमें स्पैगेटी ऐड कर देंगे। स्पैगेटी मैंने पहले से बॉईल करके रखे थे और यहाँ पर मैं ये टू टीस्पून ऐड कर रही हूँ। ये वेरी पेरी सॉस है, ये वही सॉस है जिसका मैंने आप लोगों को पहले एक वीडियो में बताया था। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा है, मुझे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैंने इसमें ऐड कर दी। ये सॉस ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब बस इसमें स्पैगेटी ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही जल्दी रेडी होने वाली डिश है। अगर आपके घर पे कोई अचानक से गेस्ट आ रहे हों और आपको जल्दी से कोई डिश बनानी हो तब भी आप ये बना सकते हैं। ये बहुत ही इजी है और बहुत ही टेस्टी बनता है। आप सबको आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल के आइकन को ज़रूर टच कीजिए। इससे मेरी जो भी वीडियो नई आएगी तो आपको फ़ौरन से नोटिफिकेशन आ जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि मैंने वीडियो शेयर की है। अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। टेक केयर, बाय, अल्लाह हाफिज़।